आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब एक ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आपको इसमें जो टॉपिक है इसका बहुत इंपॉर्टेंट है ये, और इसका जो जो टॉपिक है वो ये एक मंत्र है ये, और बहुत ही प्रसिद्ध मंत्र है ये। इसका जो मंत्र है ये सोलह अक्षर का मंत्र है और मंत्र है ये Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna Krishn Krishn Hare Hare. इस मंत्र के बारे में आपको जानकारी आपको दूंगा, लेकिन इसमें वीडियो बनाने के लिए जो मैंने जिसको क्यों इस विषय को चुना ये भी आपको भी स्पष्ट आगे करूँगा अभी। लेकिन किसी भी मंत्र को या किसी भी चीज़ को समझने के लिए हमारे लिए कौन सा मंत्र कहाँ पे उपयोगी होगा ये भी एक थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। और उसके लिए जो है मैंने जो वीडियोस बनाए हुए हैं उनमें ये बात इस विशेष रूप से मैं करीब करीब प्रत्येक वीडियो में बात बताता हूँ कि समय का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि कौन सा हम समय चल रहा है और क्या हमको करना चाहिए, क्योंकि समय को अगर ध्यान में नहीं रखा जाएगा तो गलतियाँ बहुत होगी। उसके लिए जो मेरे वीडियोस बने हुए हैं दो सौ सत्ताईस नंबर का कली बाधा और असुर असुर वाली प्लेलिस्ट है। एक सौ पंचानवे नंबर का है राक्षसों द्वारा भक्षण, जो कि पुण्य स्वभाव का भक्षण करते हैं, और दो सौ सत्तावन नंबर का गलत मंत्र के खतरे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक वीडियो है। ये गलत मंत्र अगर कोई करने लग जाए तो उसके बहुत नुकसान होते हैं। जो इसको सोच रहा होगा कि बहुत ज़्यादा हमको लाभ होगा, उसको लाभ नहीं होगा, उल्टा नुकसान हो जाएगा उसको। दो सौ सत्तावन नंबर का। इसीलिए मैंने बातें जो भी मैं बताता हूँ प्रमाणिक इस, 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 इस अनुसार की, जो कि वेदों की संहिताओं में हो या शास्त्रों में हो, कहीं उसका प्रमाण जरूर होना चाहिए, शास्त्रोक्त जरूर होना चाहिए। नहीं तो कोई सोर्स ही नहीं पता होगा तो कहाँ से पता मंत्र आ गया, तो अगर मंत्र गलत हो गया तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। ये बातें अगर आप डिटेल में देखना चाहें तो गलत मंत्र के खतरे वाली वीडियो देखिएगा दो सौ सत्तावन नंबर का, और दो सौ छत्तीस नंबर का वीडियो देखिएगा जिसमें कि सहसा विश्वास नहीं करना चाहिए आज के समय में किसी भी इंफॉर्मेशन पे, किसी भी व्यक्ति पे या किसी भी सोर्स पे तब तक नहीं करना चाहिए। कुछ ना कुछ अपना स्वयं का वेरिफिकेशन जरूर करना चाहिए। जो भी अपना बल बुद्धि हो कुछ ना कुछ वेरिफिकेशन जरूर करो, सहसा नहीं करना चाहिए। मेन इंपॉर्टेंट बात यह है, वेरिफिकेशन करने के बाद लगता है सब ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन सहसा नहीं, तो सडन नहीं करना चाहिए, नहीं तो उससे अनिष्ट का प्रवेश होता है। यही वीडियो का टॉपिक है दो सौ छत्तीस नंबर। और दो सौ तेईस नंबर का अनिष्ट और अशुभ का प्रवेश किन कारणों से जीवन में होता है, ये आप देखेंगे तो समझ में आएगी। ये वीडियोस अन्य वीडियोस के साथ में एक प्लेलिस्ट है खतरे डेंजर्स ट्रैप्स करके, उसमें आपको मिलेंगे ये।
ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं, इनको अगर पता हो इन्फॉर्मेशन तो ख़तरों से बचा जा सकता है। और ये ख़तरे जो अदृश्य रूप से कहना चाहिए या इस प्रकार से मनुष्यों के जीवन में रहते हैं घुल मिल के, ये पता ही नहीं चलता है कि ये खतरे हैं। अब बाद में जब नुकसान होने हो जाता है, उन खतरों में, उन ट्रैप्स में कोई पहुंच जाए, फंस जाए, तो उसका बहुत नुकसान भी हो सकता है। ये आप जब समझेंगे तो बात देखेंगे तो समझ में बात आ जाएगी। क्योंकि अगर हमको पता चल जाए कि इन्फॉर्मेशन हमारे पास है तो वो हमारे कहीं ना कहीं मेमोरी में रहती है, तो वो मेमोरी में रहती है तो कहीं ना कहीं बचाव भी कर सकती है। इन्फॉर्मेशन अगर सही मिल जाए और जो कि शास्त्रोक्त हो, यानी कि ऐसी इन्फॉर्मेशन जो कि अगर पता हो वो हमारे दुखों का अंत कर सके, वही उसी को ब्रह्म ज्ञान की या ब्रह्म विद्या की श्रेणी में रखा जाता है। वही मैं आपको इन वीडियोस के माध्यम से इस चैनल में देने का प्रयास कर रहा हूँ। प्रत्येक वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस अवसर को ना गंवाएं, क्योंकि ये वीडियोस को जो, जो आप जो, जो लोग देख रहे होंगे इतना तो कम से कम ये अनुभव करेंगे ज़रूर, बीस पच्चीस वीडियो भी देख लेंगे कि जो है एक सोचने की जो तरीके में परिवर्तन कुछ ना कुछ ज़रूर आएगा। क्योंकि ये बातें जो हैं ये, ये जो, जो इस तरीके की हैं जो कि बहुत ही दिव्य कहना चाहिए बातें हैं जो कि शास्त्रोक्त हैं। और जो दिव्य ज्ञान जो होता है शास्त्रों में जो भी होता है दिव्य ज्ञान होता है, वो अगर पता चले वो दुखों का अंत करता ही करता है। वो सुनने मात्र से भी कर सकता है, वो कम से कम ये कि स्टॉप लॉस की तो श्रेणी में जा सकता है आदमी कि अब जो भी समझ में आ जाएगा अच्छा ये आएगी स्थिति मैं ये नहीं करूँगा, भले वो Sadhana करे या ना करे, वो एक अलग बात हो जाएगी। क्योंकि इसका कारण जो होता है वो शास्त्र जो होते हैं बोले, इसके लिए एक वीडियो मेरा बना हुआ है, वीडियो नंबर सात, दिव्य ज्ञान शास्त्र की उत्पत्ति, वो आप देखेंगे समझ में आ जाएगी क्यों मैं ऐसी बात कह रहा हूँ कि दिव्य ज्ञान किसको माना जाए दिव्य ज्ञान, वो आप जब देखेंगे तो समझ में आ जाएगी बात। इसके अलावा जो भी इन्फॉर्मेशन आ रही है उसको ज़रूर समझने का प्रयास ज़रूर करें कि ये सही है या नहीं। हालांकि इतना दबाव होता है आज के समय में मस्तिष्क में कि आसान नहीं रह गया है कि किसी बात को फिल्टर आउट करना कि ये जो है सही है गलत क्या है। साधनात्मक बल होता है तो, तो फिर भी एक बार बच जाए व्यक्ति, समझ जाए कि उसके ऊपर दबाव काम ना करे मस्तिष्क पे, लेकिन वो नहीं है तो बहुत ज़्यादा दबाव काम करते हैं, तभी तो लोग गलत रास्तों में भी चले जाते हैं, गलत कार्य भी कर लेते हैं। और यही बात मेरा एक वीडियो बना भी हुआ है अपराध क्राइम्स का, दो सौ चौरानवे नंबर का, कि कैसे कैसे गलत, कोई व्यक्ति गलत जन्मजात कभी भी नहीं होता, वो जो है उससे अपराध करा दिए जाते हैं। दानवी शक्तियों का ही सारा खेल चल रहा है, ये ध्यान रखें। मनुष्य को तो वो खिलौना समझ के काम करती हैं। ये बातें आप, आप देखेंगे तो जो मानव से दानव की यात्रा जो है ये दो सौ पंचानवे नंबर का वीडियो आप देखेंगे, और दानव बराबर शुभ कर्म, दानव बराबर मूर्ख बुद्धि, ये तीन सौ नंबर का वीडियो देखेंगे। तो जब ये सब बात समझ में आ रही तो इसमें मंत्रों का चयन कैसे करें और कौन सा मंत्र करना चाहिए, तो मैंने बहुत, मैं आप इसको, इसको इस चीज़ बिल्कुल बेसिक तरीके से सोचने का, सोचने का प्रयास करें कि आखिर वेदों की रचना जो है क्यों हुई है।
क्यों इतनी इंपॉर्टेंस वेदों को दी गई है? वेदों के मंत्रों को इतना इंपॉर्टेंस क्यों दी गई है? अगर कोई कहे कि नहीं हम सब एक ही मंत्र सब कुछ कर लेंगे उसी से, तो फिर भगवान को वेदों की रचना करने की क्या ज़रूरत थी? शास्त्रों की रचना करने की क्या ज़रूरत थी? मतलब एक वैदिक जो मंत्र है वो, वो उनकी जो पद्धतियाँ हैं उसको उनकी रचना करने की क्या ज़रूरत थी? उसी तरह से तंत्र शास्त्र की जो है उसमें जो है विशेष विधियाँ जैसे महाविद्या Sadhana, इनको बनाने की क्या ज़रूरत थी? ये किसी व्यक्ति ने नहीं बनाई है। जब वेदों की आप मेरे वीडियो देखेंगे, वेदों की प्लेलिस्ट में जाएंगे और आप वो वीडियो नंबर 29 देखेंगे वेद और गुरु, तो समझ में बात आएगी। ये सारी जो है मतलब ये किसी मनुष्य की रचना नहीं है। ये ये बात जो है आप उन वीडियोस को देखेंगे तो बात समझ में आएगी। मैं यहाँ पे विस्तार ना हो इसलिए ज़्यादा पूरी चर्चा नहीं करूँगा। लेकिन <clears throat> जब ये इतनी रचना क्यों करी गई है, तो फिर अगर ये रचना करी गई तो फिर इनको छोड़ दिया जाए तो बस एक ही मंत्र ले लो और उसको बस करते रहो अपना, सब कुछ हो जाएगा। तो वो बात सही नहीं है, क्योंकि ये इसलिए क्योंकि ये जो समय है इस प्रकार का, वो इसको कहना चाहिए कि मल्टीपल जो है कुछ ना कुछ एफर्ट्स करने पड़ेंगे, कुछ ना कुछ अपनी साथ में एक मान लो मूल मंत्र रख भी लो, जैसे मान लीजिए कोई महाविद्या की Sadhana कोई कर रहा है, कोई उसका मूल मंत्र रख लिया उसने, उसको कर रहा है, लेकिन साथ साथ कुछ ना कुछ और Sadhana प्रारंभ में तो जरूर करनी चाहिए, सपोर्टिंग साधनाएं। वो क्या करती हैं कि जैसे बहुत सारे अवरोध होते हैं, मूल मंत्र जो एक सिंगल मंत्र करे जाएंगे वो और वो भी बड़े देवी देवताओं के करे जाएंगे, तो वो उसको उनको उसको कहते हैं फलीभूत होने में बहुत समय लगता है। अब मान लीजिए एक साल का समय लगा, किसी को दो साल का लगा, किसी को चार साल का लगा, डिपेंड करेगा उसके कर्म कैसे हैं, तो उसमें वो क्या करेगा फिर उस चार साल अगर तीन साल में अगर उसको रिजल्ट ही नहीं मिल रहा है, और ऊपर से क्या होगा कि जब आसुरी शक्तियाँ तो तैयार बैठी देखती देखती रहती है कि अच्छा अभी Sadhana में जा रहा है, तो उस पर और आक्रमण भी करती, तो इसलिए भी उसकी जिसे उसके विश्वास खंडित कर देंगी, जहाँ वो सोर्स से जुड़ना चाह रहा होगा सही जगह वहाँ से भी हटा देंगी उसे, इतने इतने सारे षड्यंत्र कर देंगे कि वो बिल्कुल दिमाग से हट जाएगा, फिर वो छोड़ देगा साधनाएं, या कहेगा Sadhana में कुछ होता नहीं है। और होता कैसे नहीं है, जो करने वाले होते हैं उनको क्यों नहीं सब कुछ मिल जाता है, उनको समाधि भी मिल जाती है। जब समाधि से मुश्किल काम तो कोई है नहीं, लेकिन अगर वो भी मिल जाए तो उस Sadhana में तो कोई ना कोई तो रिजल्ट मिल रहे होंगे। तो इस बात के प्रमाण चाहिए तो वेदोक्त मंत्र जो है मैंने जो बताया उनको आप करके देख लें। वैदिक सुरक्षा सूक्त तो देखें, 78 नंबर का करके देखिएगा, ये वीडियो बना हुआ है। कौन से मंत्र सुने, आसुरी शक्तियों से बचाओ, एक सौ छप्पन नंबर का, दबाव अपने आप दिमाग में कम होना शुरू हो जाएगा। और बाकी अथर्वशीर्ष जो हैं उनको आप देखें, अथर्वशीर्षों के पाठ करने चाहिए। ये सब बातें मैंने अथर्वशीर्ष वाली और प्लेस में मिलेंगी, उपनिषद अथर्वशीर्ष वाले मिलेंगी। तो ये जब मंत्र हैं ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग मंत्र हैं और बहुत ही पावरफुल Sadhana है। ये जब काम करती हैं इनको करते रहना चाहिए।
अब उसी में ही कुछ ना कुछ जो सही साधक होते हैं वो कुछ ना कुछ अपना एडिशन करने का प्रयास करते हैं। अगर उसमें कुछ उनको तथ्य मिलता है तो उसको उसको करने का प्रयास करते हैं। अब क्या, क्या मालूम कि उस मंत्र से उनकी जो है वो जिसका कहना चाहिए कि उनको जो है उनको उनको लाभ होने की स्थिति भी बन जाए उसमें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हर मंत्र को एक्सपेरिमेंट करते करते रहना चाहिए। तो उसमें जो बहुत ही बहुत ही मुख्य प्रमाणिक मंत्र जो होते हैं उनको करा जा सकता है, सिलेक्टिवली किया जा सकता है और उनको कभी कभी जैसे कहते हैं दिन में थोड़े समय के लिए भी किया जा सकता है। तो वो भी एक कुछ ना कुछ एक जीवन में परिवर्तन लाने का एक प्रक्रिया में एक सहायक ही होते हैं वो। ये मेरा बताने का प्रयास है। लेकिन मंत्र का सिलेक्शन सही होना चाहिए। जैसे ये आपको जो मैं ये बात बता रहा हूँ, ये मंत्र जो है Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Krishna Krishn Hare Hare, ये मंत्र जो है जो सोलह अक्षरों का मंत्र है, ये कृष्ण यजुर्वेद से संबंधित एक उपनिषद है। <clears throat> उसका नाम है कली संतरण, या इसको हरि नाम उपनिषद भी कहते हैं। अब कली संतरण का क्या मतलब होता है कि जो कलयुग के प्रभाव से बचने के लिए जो भी उपाय हो उसको कली संतरण कहते हैं। तो ये मंत्र जो है कली कलयुग का जो प्रभाव होता है उससे बचाता है। और ये चूँकि ये माना जाता है कि ये <clears throat> ये मंत्र जो है बहुत ही इफेक्टिव है और ये बहुत ही सुगम उपाय है। और ये सोलह अक्षरों का मंत्र जब है, इसमें केवल मंत्र जप करना है और इसमें किसी भी स्थिति में किया जा सकता है, प्रत्येक स्थिति में किया जा सकता है। और वो चूँकि ये सोलह अक्षरों का है तो ये जो पाप नाशक जो होता है एक मंत्र है ये, क्योंकि सोलह इसके अंदर जो सोलह नाम है वो सोलह कलाओं से आवृत जीवात्मा के आवरण को नष्ट कर देते हैं वो। और उससे बाद में क्या होता है, अगर कोई करता रहे करता रहे तो उसे ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति होती है। ये इस उपनिषद में दिया हुआ है। इस उपनिषद में तीन मंत्र हैं, उसी में ये ये जो तीन मंत्रों में नारद जी और ब्रह्मा जी के बीच के संवाद हैं, उसमें यही बात बताई गई इस मंत्र के बारे में। ये तो मैंने आपको बात बताई जो हरिनाम उपनिषद है या कली संतरण उपनिषद है, इसके बारे में बताई जो कि कृष्ण यजुर्वेद से संबंधित है। लेकिन इसमें एक बात और, और देखेंगे अब इसमें नाम जो है Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Krishna Krishn Hare Hare, इसमें राम का नाम पहले है फिर बाद में कृष्ण का नाम है। ये नोट करने की बात है, ये मैं आपको उपनिषद से बात बता रहा हूँ, तो इसलिए इसकी प्रामाणिकता के बारे में कोई संदेह ना करें। इसमें कृष्ण जी का नाम बाद में आता है, ये बस एक प्रिकॉशन की बात है, ये ध्यान रखना, इसमें इसमें गलती नहीं होनी चाहिए। बाकी जो मेरे वीडियोज़ हैं भगवान राम के और भगवान कृष्ण के बने हुए हैं, उनमें आप देखेंगे भगवान राम के नाम का जो वीडियो है उनके बारे में जो कि तत्वात्मक है और कैसे ओम शब्द में से ही वहाँ पे कहाँ पे उनकी जो लीला स्थली है भगवान राम की, भगवान कृष्ण की, वो आप उसको जानने का, उसको आप जब सुनेंगे वीडियोस को समझ में बात आ जाएगी। और राम, इसका एक सौ उनचास नंबर का वीडियो है, राम श्री राम सीताराम, ये एक सौ उनचास नंबर का वीडियो देखिएगा, इसमें बात रामचंद्र जी के बारे में मिलेगी। तीन सौ चौंतीस नंबर का जो वीडियो मिलेगा आपको, इसमें राधा कृष्ण रहस्य के बारे में मिलेगी, कृष्ण जन्म, राम, रासलीला, गोपियाँ, पत्नियाँ, वृंदावन, निकुंज, वंशी ध्वनि, इनके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। और दो सौ चौंसठ नंबर का वंशीवट वृंदावन के बारे में मिलेगी। दो सौ दो सौ उनहत्तर, टू सिक्सटी नाइन, इसमें राधा कुंड, श्याम कुंड, संगम के बारे में मिलेगी। और 270 नंबर में गिरिराज गोवर्धन संपूर्ण परिक्रमा के बारे में मिलेगी। 278 नंबर में गिरिराज गोवर्धन कुंड के बारे में जानकारी मिलेगी। अगर लीला स्थलियों को और डिटेल में जानना है कि एक्चुअली इनका मतलब क्या है, तो उसके लिए एक वीडियो मेरा जो है 183 और 184 यानी एक सौ तिरासी, एक सौ चौरासी नवमुंडी आसन है, तो उसमें आप देखिएगा। और दूसरी बात की ये जो एक, एक वीडियो ज़रूर देखिएगा, ये, ये है, इसका नाम है 344 नंबर वीडियो है, वेद शास्त्रों की निंदा, देवी देवताओं की निंदा, देवताओं में भेद बुद्धि, 86 नरक कुंड। इसमें एक बात ज़रूर ध्यान देनी चाहिए कि कभी भी जो, जो देवी देवता होते हैं उनको भेद नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो सारी दिव्य माँ की जो होती हैं उनके द्वारा सब उत्पन्न होते हैं। ये बात अगर आपको और समझनी तो दो सौ चौवन नंबर का महाशक्ति रहस्य वाला वीडियो देखने का प्रयास करें, उसमें बात आपको और समझ में आ जाएगी। और दो सौ, दो सौ पच्चीस नंबर मंत्र देवता वाला वीडियो देखने का प्रयास करें, समझ में बात आएगी। और 350 नंबर का वीडियो देखेंगे, सत्य स्वरूप ओम में प्रवेश, इसमें कैसे ओम में कैसे प्रवेश किया जाए, दुर्लभ मंत्र, मंत्र शक्ति द्वारा दिव्य लीला स्थलियाँ, वहाँ पे भी दिव्य लीला स्थलियों के बारे में मैंने जानकारी दी, यानी भगवान राम की और भगवान कृष्ण की लीला स्थलियाँ, उसके अलावा और जो है उनकी स्थलियाँ, जो भी देवी देवता उनकी स्थलियाँ, दिव्य लीला से स्थलियाँ होती कहाँ हैं, ये बात आपको उसमें समझ में बात आ जाएगी। तो दिव्य देवताओं में भेद बुद्धि भी नहीं होनी चाहिए। तो इसीलिए आप देखें इस मंत्र में भगवान राम, भगवान कृष्ण दोनों का कॉम्बिनेशन है ये। और ये मंत्र आपको मैं आपको उपनिषद से बता रहा हूँ बातें, बट इसमें यही बस है कि इस मंत्र को शुद्ध रूप में करना है। और शुद्ध रूप में यह है कि पहले भगवान राम का नाम आएगा, फिर भगवान कृष्ण का आएगा, यानी Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishn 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 Hare Hare. ये एक आपको प्रमाणिक मंत्र मैं बता रहा हूँ, और प्रमाणिक मंत्र ही करने, करने का प्रयास होना चाहिए, तभी जो है शुद्ध रूप से करने का प्रयास होना चाहिए, तभी जीवन में आगे बढ़ा रह सकता है। अब इसको कितना क्या करना है, इसको अपना इसमें चूँकि ये उपनिषद में ही बताया गया है कि प्रत्येक स्थिति में कोई भी कर सकता है, तो प्रत्येक स्थिति में करने का प्रयास हो सकता है इसको। ये अपने साधक के ऊपर निर्भर करेगा। लेकिन जैसे मैंने जो वीडियो महाशक्ति रहस्य वाले वीडियो में बताया हुआ है, ये जो भी, जो भी, जो भी हमको करना है, Sadhana कोई भी काम करनी है, तो उसके अंदर में विशेष रूप से हमको शक्ति Sadhana जरूर करनी चाहिए।
इसलिए आप जो दो सौ चौवन नंबर वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा। वो उन मंत्रों को और उसके अलावा जो भी वैदिक मंत्र हैं उनको जब भी मैंने वर्णन किया अभी इनको वीडियो में, अभी आपको थोड़ी देर थोड़ी देर पहले इसी वीडियो में उन मंत्रों को या उन साधनाओं को देखने का प्रयास करना चाहिए। अब जैसे पाश बंधन मुक्ति है, ऋण मुक्ति है, ये सारी चीज़ें हैं, या इन इनसे भी मुक्ति का प्रयास करना चाहिए। क्योंकि कोई आगे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति इस प्रकार से उसने ऐसे दुष्कर्म उसके दानवी शक्ति ने उसे करा दिए हों या उसने स्वयं में कर दिए हों, जिनके बाद में वो सोचता है कि अब उनसे मुक्ति कैसे मिलेगी उस दुष्कर्मों के प्रभाव से, इतना भाव भी अगर उसमें आ रहा है, इसका मतलब अभी कुछ ना कुछ शेष पुण्य बचे हैं उसके, उसके पास बच्चे हैं, उसके परिवार में बच्चे हैं, उसके घर में बच्चे हैं, उसके पितरों के बच्चे हैं, तभी इतनी बुद्धि आ भी रही है कि अब यहीं पर रुक जाओ, अब आगे गलत काम मत करो। नहीं अगर वही पुण्य नष्ट हो गए पूरे तब तो फिर तो वो दानव की श्रेणी में खड़ा हो जाएगा वो। लेकिन अगर ये बात आ रही है कि अब कुछ करना चाहिए, अब यहाँ पे जितने गलत काम होने तो हो गए, अब नहीं करना है, तो ही फिर जो है ये साधनाओं के जो मन जो मैंने विधियाँ बताई उनको करने का प्रयास करना चाहिए। अन्यथा कोई भी साधना विधि करोगे लेकिन साथ में अपने अपने आचरण पे कुछ भी लगाम नहीं रहेगी तो ये देवी देवता पाश बंधन फिर डाल देंगे। मतलब जैसे ये मंत्र मैंने बताया आपको, ये उपनिषद में बात दी हुई है कि बहुत मतलब प्रत्येक स्थिति में हो सकता है और इतना इफेक्टिव मंत्र है ये, लेकिन इसके साथ साथ अगर आचरण अच्छा नहीं है तो फिर क्या होगा? तो ये भगवान राम, भगवान कृष्ण, ये क्या उस व्यक्ति को मुक्ति प्रदान कर देंगे? नहीं करेंगे। फिर जो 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 जो, जो भी संसार है देवी देवताओं का, वो सब देवी देवता उसको बंधन में डाल देंगे। तो होगा क्या कि मंत्र जब भी हो रहा है उसको उसको, उसको कोई प्रोग्रेस भी नहीं हो रही, ना आध्यात्मिक हो रही है ना और किसी तरीके से हो रही है उसकी, तो वो स्टक होगा कहीं पे। ये अगर बातें आ रही हैं तो ऐसी स्थिति में क्या हो, जब वो पाश बंधन वाले जो वीडियोस मैंने देखिएगा उसको करने का प्रयास करे, ऋण मुक्ति वाले करने का प्रयास करे, और भी जो भी मैंने बताया है उसमें उनको साधना पक्ष में मिलेंगे वीडियोस, उनको उनमें से जो भी मैंने वीडियो बताया उन साधनाओं को देखने का प्रयास करे, उनको करने का प्रयास करे, तो क्या होगा कि वो जो भी दुष्कर्म के दुष्कर्मों के द्वारा जो वो व्यक्ति कीलित हो गया होगा वो कीलन हटेगा, तो फिर ये मंत्र जो हो रहा है ये मंत्र जो है फिर और इफेक्ट देने लग जाएंगे। अब आप कोई कह सकता है कि नहीं, जब इतने बड़े मंत्र हैं तो हमको दूसरे मंत्र करने की क्या ज़रूरत है। उसमें और कुछ नहीं होगा, केवल ये होगा कि समय बहुत नष्ट हो जाएगा, समय बहुत लग जाएगा, क्योंकि ये प्रारंभिक साधकों में अगर ये हम केवल इसी मंत्र पे ही लगे रहेंगे और कुछ भी नहीं करेंगे तो ये जो और साथ साथ अपने अच्छे आचार व्यवहार भी नहीं रखेंगे तो वो पाश बंधन रोज़ क्रिएट ही करते रहेंगे अपने अंदर में, जीवन में, और किलित होते चले जाएंगे वो, तो फिर कोई लाभ भी नहीं होगा उसमें से। और इस बात का प्रमाण कैसे होगा? स्वयं ही प्रमाण अपने आप ले लेना चाहिए, किसी दूसरे से प्रमाण लेने की क्या आवश्यकता है। हम कितने दिन से कौन सा मंत्र कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हमारी क्या उपलब्धि हुई, आध्यात्मिक रूप से हम कितने बढ़ गए हैं, काम क्रोध लोभ मोह भय घृणा जो जुगुप्सा ही हमारे मन में कम हुई है कि नहीं, या अभी तो ऐसा तो नहीं कि हम घृणा ही कर रहे हैं, लोगों से घृणा ही फैला रहे हैं, ये सब काम कर रहे हैं और साथ में ये महामंत्र भी कर रहे हैं।
अगर घृणा की जोन में कोई बैठा हुआ है और उससे निकल नहीं पा रहा है, इसका मतलब अपनी धार्मिक शक्तियों से ग्रस्त है वो, और उसके बाद जो भी साधना कर रहा है उसको उसका मतलब कोई प्रभाव उसको नहीं मिल रहा है। यही एक अपना इंडिकेशन है। ये मैंने आपको और भी तरीके से निकाला जा सकता है। क्यों मन में हिंसा की भावना आ रही है, किसी को परेशान करने की भावनाएं क्यों आ रही हैं? इसका मतलब मंत्र काम ही नहीं कर रहे हैं। मंत्र काम क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि मंत्र साथ के मंत्र भी चल रहे हैं, लेकिन हम जो यम नियम का पालन नहीं कर रहे, यानी कि सदाचार का पालन ही नहीं कर रहे, तो कोई साधना कोई किसी तरह से सफल होने वाले नहीं, उल्टा और माया के बंधन में फंस जाएगा वो। देवी देवता और उसको गड्ढे में कहने चाहिए ले जाएंगे, उसको और पाश में, पाश बंधन में डाल देंगे और उसको और उसकी दुर्गति हो जाएगी। ये इन प्रिकॉशन में ये भी एक रीजनिंग थी, मैंने वीडियो बनाने का सोचा कि ये महामंत्र तो ज़रूर है, और एक तो शुद्ध मंत्र क्या है, ये, ये भी ध्यान रखना है। फिर उसके बाद जो है हमको आचार व्यवहार का भी ध्यान रखना है, दो बातों का विशेष ध्यान रखना है, साथ में हमको सपोर्टिंग साधनाएं भी करनी है। अब सोचें केवल इसी के ऊपर ही हम निर्भर हो जाएंगे और उसके बाद में भी अब आचार व्यवहार भी ठीक नहीं होगा तो कुछ होने वाला भी नहीं है। और ये होगा कि हम इसी मंत्र को लगातार कर जाएंगे, धीमे धीमे हमारी जो गंदगी साफ होगी तब आगे चल के हमारा आचार व्यवहार ठीक होगा। तो वो बात जो वो भी वैलिड है, लेकिन वो बहुत लंबे समय बाद आएगी। वो मीन वाइल क्या होगा, समय में आसुरी शक्तियाँ और अटैक कर देंगी और फिर वो इतना ताकत नहीं रहेगी कि आज के समय में लोगों में जरा से बात से तो दिमाग जो है एकदम जिसको कहें ब्लास्ट हो जाता है, बिल्कुल नाक में गुस्सा भरा हुआ होता है, किसी को भी टॉलरेंस नाम की चीज़ जो है वो कम होती चली जा रही है लोगों में। तो ऐसी स्थिति में जो होगा, ये कौन इतना लंबे समय तक जो है अपने एक ही मंत्र पर टिका हुआ रहेगा और अपनी सारी चीज़ों को सॉल्व कर लेगा। इसलिए इन एडिशन टू it जो भी मैं बता रहा हूँ, जो मैंने वेदों के मंत्र बताया, विशेष रूप से वैदिक सुरक्षा सूक्त जरूर करते रहना चाहिए, चाहे जो भी साधना करो। वैदिक सुरक्षा सूक्त मिलेगा वीडियो नंबर अठहत्तर और एक सौ छप्पन नंबर कौन से मंत्र सुने आसुरी शक्तियों से बचा, इतने तो मिनिमम उपाय कर लेने चाहिए। और अथर्वशीर्ष के पाठ अगर यदि हो जाए इनके साथ में तो जो भी साधना करो उसके बाद सफलता मिलेगी। और उसके ये मंत्र के साथ में एडिशन उसको कर लेंगे तो ही एक कहना चाहिए बहुत ही बैलेंस्ड एक साधना पद्धति बन जाएगी स्वयं में ही अपने आप में। और वो अपने आप को ये सब बातें अनुभव करने की जो साधना करेंगे और वो तभी उस बात को अनुभव कर भी पाएंगे वो। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों की जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।